सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हाँ, bell icon दबाना ना भूलें।
कोई भी माँ अपने बेटे को अपने सामने काटता हुआ या मरता हुआ देखेगी तो उसको अच्छा लगेगा क्या? कदापि नहीं लग सकता। सृष्टि में जितने भी जीव हैं, चाहे वह पशु हों, चाहे पक्षी हों अथवा मनुष्य हों, सभी के सभी माँ के पुत्र हैं। माँ भगवती को जगत जननी कहा है तो जगत जननी का अर्थ है कि हम सब उसके संतान हैं। यदि मनुष्य संतान है तो केवल वो मनुष्य की माँ तो नहीं है, वो जगन माता है, तो पशु भी उसकी संतान है, पक्षी भी उसकी संतान है। तो कोई भी माँ अपने बेटों की बलि कभी नहीं चाहेगी। देखो, बलिदान शब्द का सही अर्थ क्या है? दानियों में सबसे श्रेष्ठ दानी हुए महाराज बलि, जिन्होंने अपना सर्वस्व तो दिया ही दिया, अपने आप का भी दान भगवान बामन को कर दिया। तो जब अपना सब कुछ बामन भगवान को बलि ने दान कर दिया, तो भगवान ने उनको वरदान दिया कि आज से दान में जहां कोई विशिष्ट दान करेगा तो वहां तुम्हारा नाम साथ चलेगा और उसमें कहा जाएगा बलि जैसा दान। इसलिए उस शब्द को जोड़कर बना दिया बलि दान, माने बलि जैसा दान। राजा बलि ने जो दान किया था वैसा दान, माने अपना सब कुछ दान, वह है बलिदान। अब हमने उसको धीरे धीरे अपने जिह्वा के स्वाद के लिए, अपने निजी स्वार्थ की पूर्ति के लिए तरह तरह की तांत्रिक क्रियाओं को करने वालों ने उसको पशु बलि से जोड़ दिया, पक्षियों की बलि से जोड़ दिया और बलिदान होने लग गया। ये बिल्कुल अनुचित है। शास्त्र इसकी आज्ञा कभी नहीं देता। श्रीमद् भागवत में प्रसंग है कि राजा प्राचीन बर्हि ने, देखिए हम हर बात को शास्त्र से ही प्रमाणित करने का प्रयास करते हैं। हम मनमुखी ढंग से कोई बात आपसे कह दें, केवल आपको प्रसन्न करने के लिए कोई बात बरगला कर कह दें, ये हमारे लिए भी ठीक नहीं और आपके लिए भी ठीक नहीं। हो सकता है मेरी बात आपके लिए थोड़ी देर कड़वी लग जाए कोई बात, लेकिन हमारा प्रयास रहेगा कि हम आपको शास्त्र की ही बात कहें। श्रीमद् भागवत में चतुर्थ स्कंद में प्राचीन बर्हि का प्रसंग है। राजा प्राचीन बर्हि ने हिंसात्मक यज्ञ किए, पशुओं की बलि दी। तो वहां नारद जी ने आकर के जो उपदेश दिया है, आप उस प्रकरण को पढ़िए यदि आपके मन में कोई शंका है। नारद जी कहते हैं, राजन, जिन पशुओं को आपने मारा है ये निश्चित ही आपसे बदला लेने के लिए ऊपर आपकी प्रतीक्षा कर रहे हैं। आपने जिन निरीह पशुओं का वध किया है वह आपकी प्रतीक्षा कर रहे हैं कि कब वह आपसे बदला लें। और जब प्राचीन बर्हि ने ऊपर देखा तो नारद जी की कृपा से उनको दृष्टि प्राप्त हुई और उनको आकाश में हजारों पशु पक्षी जो उसने राजा ने मारे थे वो वहां क्रोध भरी दृष्टि से राजा की ओर देखते हुए दिखाई दिए। प्राचीन बर्हि डर गए।
नारद जी के चरण पकड़ लिए, अब मैं क्या करूं, अपराध तो हो गया, तो इससे बचने का उपाय क्या है? तब नारद जी ने कहा कि आप भगवान का आश्रय लीजिए और आज के बाद ये सब बंद कीजिए और भगवान की भक्ति में लग जाइए। प्राचीन बर्हि ने सब कुछ त्याग करके भगवान का भजन किया। तो हमें भी किसी भी प्रकार की बलि, पशु बलि, पक्षी बलि, इससे बचना चाहिए। यह सर्वथा भ्रममूलक है, यह सर्वथा गलत है, हमें नहीं करना चाहिए। देखो भैया, मानव देह जो है ये शाकाहार के लिए भगवान ने बनाया है, हमें इसमें मांसाहार करके अपने पेट को कब्रिस्तान नहीं बनाना है। मरे हुए व्यक्ति को स्पर्श करने के बाद व्यक्ति स्नान करता है, कपड़ों के सहित नहाता है और मरे हुए पशुओं को अपनी थाली में सजा के खा जाता है। कितनी बुरी बात है, कितने दुख की बात है। हम जिस भोजन को पा रहे हैं उसमें किसी की चीख, किसी का दुख, किसी की पीड़ा मिली हुई है। जब हमने उस पशु को काटा होगा, उसके रक्त बहा होगा, उस पर हथियार चला होगा, उस पर क्या बीती होगी, उसको कितनी वेदना सहनी पड़ी होगी, उसकी उस वेदना को जब आप भोजन के रूप में, आहार के रूप में ग्रहण करेंगे तो आप बतलाइए, आप प्रसन्न रह सकते हैं क्या? आपके अंदर वह चित्त में प्रसन्नता रह सकती है क्या? आपका जीवन स्वस्थ और समृद्ध रह सकता है क्या? कभी नहीं रह सकता। इसलिए भैया, जो लोग भी मांसाहार करते हैं उनसे विनम्रतापूर्वक निवेदन है, मत करिए ऐसा। भगवान ने हजारों वस्तुएं खाने पीने की बनाई हैं, कितने फल, कितनी सब्जियां, कितने प्रकार के अन्न, कितने प्रकार के फ्रूट्स, ड्राई फ्रूट्स खाइए ना, क्यों पशुओं को मारते हैं? बहुत बुरी बात।